Press the bell icon on the YouTube app and never
सभी को जय हिंद दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है JAI HIND Reactions पे। आशा करता हूं कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। तो आज हम आपके लिए एक लेटेस्ट, एक इंटरेस्टिंग और एक बहुत ही मजेदार वीडियो लेकर आए हैं, जिसमें आप देखेंगे Arzoo kazmi जी को और उनके स्पेशल गेस्ट होंगे Qamar Cheema, जो कि ना सिर्फ बात करेंगे हमारे प्यारा देश भारत में, बल्कि बात होगी चुनावों के बारे में। जैसे कि आप जानते हैं कि पाकिस्तान को तो नया प्रधानमंत्री मिल गया है शहबाज शरीफ, और अगले महीने हमारे देश में चुनाव होने जा रहे हैं। तो इसी मुद्दे पे आप देखेंगे इन दोनों को चर्चा करते हुए। तो ये वीडियो काफी इंटरेस्टिंग होगी, आपको बहुत कुछ जानने को मिलेगा। तो इसे अंत तक देखें और चैनल पे नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम आपके लिए लेटेस्ट और इंफॉर्मेटिव वीडियोस लाते रहें। जय हिंद, जय भारत।
क्यों नहीं जाते? हम बांग्लादेश से या भारत से कुछ सीखने को तैयार क्यों नहीं? हमें हमने तो दुश्मन बना रखा है। हम ये कब तक टेक्स्ट बुक्स में पढ़ाते रहेंगे कि भारत हमारा दुश्मन है?
सही कह रही हैं आप। देखिए, ये ये स्टेट्स की पॉलिसी होती है। इंडिया के अंदर भी यही पढ़ाया जाता है या बोला जाता है, ठीक है, मैं भी वो नहीं उसमें जाता, लेकिन इंडिया के अंदर भी तो ये डिस्कशन होती है कि कौन पाकिस्तान के बारे में क्या सोचते हैं, जनरल पब्लिक की बात कर रहा हूँ, ठीक है। तो जो उनको लीडरशिप देती है, ठीक है, व्हेन जब अमित शाह साहब या राजनाथ सिंह साहब ये कहते हैं कि हम अ, कश्मीर ले लेंगे, हम गिलगित बल्तिस्तान ले लेंगे, तो क्या है वो? वो क्या होता है? इसका मतलब एनिमोसिटी है ना, ठीक है। सो मैं समझता हूँ कि ये जो पॉलिटिकल क्लास है दोनों तरफ और जो इंटरेस्ट ग्रुप हैं, दे डू इट. इंडिया में जो कर रहे हैं, अमित शाह साहब बोलते हैं, राजनाथ सिंह साहब बोलते हैं, वो कहते हैं हम आपसे कश्मीर ले लेंगे, गिलगित बल्तिस्तान ले लेंगे, तो वो क्या इन इनफैक्ट अपनी अवाम को बता रहे हैं? क्वेश्चन है ना कि क्या वो कहना चाहते हैं? अभी इलेक्शन आया है तो इलेक्शन के लिए बातें कर रहे हैं या कि वो समझते हैं कि नहीं हम वाकई ले लेंगे। सो ये ये चीज़ें चलती हैं, ये मुल्कों में होती हैं। मेरा नहीं ख्याल इन चीज़ों को सीरियस लेना चाहिए। We should move on. ना भारत पाकिस्तान से कश्मीर ले सकता है, ना हम भारत से कश्मीर ले सकते हैं। सो सच बोलें, सीधी बात करें, मुल्क के लिए बात करें और अवाम के लिए बात करें और इन चीज़ों से बाहर निकलें। मैं this is what I believe.
Sir वो तो हम भी हर बार ग़ज़वा हिंद और पता नहीं क्या क्या हमारे यहाँ से भी लोग बोलते रहते हैं। खैर ये और बात है कि उनको इतना लोग सीरियस नहीं लेते, लेकिन इस वक्त पाकिस्तान की जो हालत है वो देखकर तो आम पब्लिक तो ना तो कश्मीर में इंटरेस्टेड है और ना ही ग़ज़वा हिंद की बात कर रही है। उसको अपना अपनी पड़ी हुई है कि किस तरह से अपना काम चलाया जाए। लेकिन जो नई गवर्नमेंट आई है या जो नई गवर्नमेंट आएगी भारत की, आपको लगता है कि दोनों कंट्रीज आपस में बात करेंगी? इसलिए कि एक दूसरे से बात किए बिना भी तो पाकिस्तान का गुजारा तो नहीं हो सकता।
देखिए, मुझे ऐसे लग रहा है मैडम के पाकिस्तान का भी गुजारा हो रहा है और भारत का भी गुजारा हो रहा है। दोनों मुल्कों ने फैसला कर लिया बात नहीं करनी।
हम्म।
देखिए, जब जनरल बाजवा पावर में थे तो जनरल बाजवा पैगाम भेजते थे या पैगाम जाता था या बात होती थी कि हाँ जी Bharat के साथ बात करनी है, मूव ऑन करना है।
हम्म।
भारत ने Serious नहीं लिया, उन्होंने कहा जी हम फौज से बात नहीं करते। इमरान खान जो था उस वक्त, पहले वो बात, पहले इंडिया तैयार नहीं था, इंडिया ने 370 35 ए और इस तरह वो चीज़ें कर दी। बाद में जब थोड़ी सी डेवलपमेंट हुई तो इमरान खान तैयार ना हुए। सुना है कि ये फैसला हो गया था कि प्राइम मिनिस्टर मोदी आएंगे पाकिस्तान, वो बलूचिस्तान किसी I think मंदिर में जाएंगे, कुछ इस तरह का था, एंड then वो वहाँ से पाकिस्तान इस्लामाबाद आएंगे एंड बातें होंगी and all that. So question ये आता है, लगता है कि अ, अभी पाकिस्तान ने भी शायद फैसला कर लिया है कि let's wait and watch, क्योंकि हमने पैगाम भेजे हैं काफ़ी। शहबाज शरीफ ने लास्ट टाइम भी कहा था कि बात करनी चाहिए, लेकिन इंडिया जवाब नहीं दे रहा। So let's wait for the time, जब आएगी बात होगी तो देखा जाएगा। सो, मुझे नहीं लगता कि, और मेरा ख्याल है बात होनी भी नहीं चाहिए। उसकी वजह क्या है बात नहीं होनी चाहिए? जब भारत इंटरेस्टेड नहीं है, पाकिस्तान बात करना चाहता है, और भारत क्यों नहीं बात करना चाहता? वो समझता है कि ये पॉलिटिकली कमज़ोर हैं, इकोनॉमिकली कमज़ोर हैं, हम क्यों इनको मेन स्ट्रीम करें, क्यों हम इनको इंसेंटिव दें, क्यों हम इनको फ़ायदे दें। सो ज़रा मुश्किल में रहने दें इनको, ये भी हमें मुश्किल में रखते रहें, आज ज़रा ये मुश्किल में तो मुश्किल में रहें, हम क्यों बात करें इनसे। सो सार्क को डिसफंक्शनल रखना है, बायलैटरली इंगेज नहीं करना। मैं नहीं समझता कि भारत हमें आइसोलेट कर सकता है। हम खुद आइसोलेट होते हैं, हम खुद कमज़ोर होते हैं, हमें कोई दुनिया का मुल्क नहीं कमज़ोर कर सकता। हम खुद अपने आप को आइसोलेट करते हैं और हम खुद अपने आप को कमज़ोर करते हैं, और हमने ये करके दिखा दिया मैडम। सो ना मैं I am not hopeful for the talks. The only person who can talk, who can initiate talk is Prime Minister Modi. You have to read his mind, वो करते हैं कि नहीं करते।
मगर सर अगर हम दूसरी कंट्रीज को देखें, वहाँ पे लोग जाना पसंद करते हैं, टूरिस्ट जाना पसंद करते हैं, उसके साथ कंपनीज जाती हैं, बिजनेस के लिए जाती हैं, चाहे वो भारत हो, बांग्लादेश हो, कई दूसरी कंट्रीज में। पाकिस्तान में हमने क्या माहौल बनाया है? अभी आपने देखा कुछ दिन पहले किस तरह से वो एक ड्रेस के ऊपर एक खातून के पीछे सारे मौलाना पड़ गए। हम पाकिस्तान की ये इमेज लेकर चल रहे हैं, हमारे यहाँ कौन आएगा? बाकियों को तो छोड़ें, पाकिस्तानी खुद आना पसंद नहीं करते, जो ओवरसीज पाकिस्तानीज हैं वो अपनी फैमिलीज को लाना पसंद नहीं करते। इतना इतना खौफ और इतनी जहालत हमने क्यों फैला रखी है और इसको कंट्रोल कैसे किया जाएगा?
मैडम मैं एक बात बताऊं, वो जो जहालत है उसका तो कोई जोड़ ही नहीं है ना, वो तो जहालत हमने पुरानी फैलाई हुई है। मुझे ऐसा लगता है उस लड़की ने तो एक वो लिबास पहना था, इंडिया इंडिया में भी टूरिस्ट आते हैं। अभी आपने देखा है वहां पे वो स्पेनिश जो टूरिस्ट आए थे उनके साथ क्या हुआ है, ठीक है, वो ब्राजीलियन एंड स्पेनिश टूरिस्ट थे, they came on I think Spanish passport.
हम्म।
उस खातून के साथ जो जुल्म और ज़्यादती हुई है, जो कुछ हुआ है I personally believe कि ये हमारे ओवरऑल अभी ना साउथ एशिया में मसले हैं। अभी we have to grow up अभी ग्रो अप होने की ज़रूरत है। Bharat में कोई आता है, खातून आती है तो उसके साथ ये जो जो दो स्पेनिश लोगों के साथ हुआ है। इससे पहले मुझे याद है एक I think Pakistan में एक खातून आ गई थी तो लोग उसके पीछे पीछे भाग रहे, तस्वीरें खिंचवा रहे हैं, वो बेचारी भाग गई, पता नहीं उसको क्या हुआ। लाहौर में हम देखते हैं कि वो किसी ने कोई ड्रेस पहन लिया तो उसके ऊपर। सो एक इतनी ज़्यादा जहालत है अभी कि जहालत की वजह से बहुत सारी चीज़ें ख़राब हो रही हैं। आ, लेकिन आपकी बात सही है, हमारे पास चॉइस नहीं है। आ, हमें एज ए कौम फैसला करना है कि कितना हम अच्छा पेश आएँ दुनिया के साथ ताकि यहाँ टूरिस्ट आएँ, हम अच्छा इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्ड करें ताकि यहाँ टूरिस्ट आएँ। इंडिया तो अपने ट्रैक पे चल चुका हुआ है, हमें अपना ट्रैक लेना है और उसके लिए वो जिसे कहते हैं ना गलती की गुंजाइश नहीं था, हमारे पास गलती की गुंजाइश नहीं है। आ, हमारी आबादी भी ज़्यादा है, हो रही है। सो आए दिन सख्त फैसले करने हैं, कौम बन के फैसले करने हैं ताकि हम इन चीज़ों से निकल सकें। जी मैडम।
सर, इंडिया में जो क्राइम हुआ या जिस तरह के होते हैं आप जिसका जिक्र कर रहे हैं ना, उनके ऊपर सजा मिलती है, उन लोगों को अरेस्ट किया जाता है, सजा दी जाती है। हमारे यहाँ जो क्राइम होते हैं जिसमें कि हम ज्यादातर ये ब्लास्फेमी के इल्जाम लगा देते हैं, उसमें तो ना कोई सजा होती है ना कोई पकड़ा जाता है, बल्कि उनकी तो वाह होती है। अभी इस वक्त भी जो है वो आ, वो, वो जो पुलिस वाली थी, पुलिस ऑफिसर थी जिन्होंने उसकी जान बचाई और लेकर गई, आ, उनको जो है उन्होंने बिठा के उनसे ही माफी मंगवा दी उन खातून से, बजाय उन लोगों से माफी मांगने को कहती हैं जो परेशान कर रहे थे। तो हमारे यहाँ तो उल्टा सिस्टम चलता है ना, अगर कहीं और कोई क्राइम होता है तो उन लोगों को सजा मिलती है, हमारे यहाँ जो क्राइम करते हैं उनको हम हीरो बना देते हैं।
देखें दरअसल ये जो मजहबी सेंटिमेंट्स है ना, इसमें बड़ा केयरफुल रहना पड़ता है और जो ऑन ग्राउंड लोग होते हैं ना, only they understand the intensity of the issue and particularly the people in the administration. आपकी बात बिल्कुल सही है कि सज़ा तो उनको मिलनी चाहिए जो हरास करते हैं, जो पढ़ नहीं सकते, जो अनपढ़ है, जिन्होंने उस खातून के साथ हरास को हरास किया, जुल्म किया। लेकिन सज़ा किसको मिल रही है? उस खातून को कि तुमने ये क्यों पहना था। एक मुल्क जिसने वो ड्रेस बनाया है उस मुल्क में कोई मसला नहीं है, जिस मुल्क में आया है पहना है उस मुल्क में मसला है। सो ज़ाहिर बात है हमारे इसमें मसाइल हैं। ये जो क्वेश्चन है कि उसको सज़ा, मेरा ख्याल है कि उन लोगों के ऊपर भी एफ I R हो गई है जिन्होंने उस खातून को हरास किया, बाद में हुई है लेकिन हुई है। It will take a lot of time. देखें ये पॉलिसी लेवल के डिसीजन है, कॉन्स्टिट्यूशन लेवल के डिसीजन है। जो वहाँ पे पुलिस वुमेन थी उसकी जॉब ये थी, प्राइमरी जॉब उस खातून की जान बचाना।
वो उसने बचा दी, that's it. When it comes to the policy discussion, it's a job of the parliament, it's a job of the government, वो क्या डिसाइड करते हैं, वो क्या प्लान करते हैं। लेकिन लार्जली मैडम मैं ये समझता हूँ आपकी बात सही है कि हमारे मुल्क के अंदर जो सज़ा है फॉलो करना केस को, ये बड़ा मुश्किल काम है और इसके लिए केसेस पेंडिंग पड़े होते हैं, एंड पर्टिकुलरली रिलीजियस। अगर आपको याद हो अगले दिन सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस ने कोई मेरा ख्याल है किसी बंदे को रिहा कर दिया तो उसके पीछे दुनिया पड़ गई है। सो ये इश्यूज हैं, ये क्वेश्चंस हैं, एंड मैं अभी आपकी तरह ही जिसे कहते हैं ना डिप्रेस होता हूँ ये इन चीज़ों को देख के कि कब जो है हम उसको सज़ा देंगे जो सज़ा का हकदार है। हम मासूम को सज़ा देते हैं क्योंकि वो कमज़ोर हैं, कमज़ोर को सज़ा देते हैं, ताकतवर को सज़ा नहीं देते। एंड अगर आप बुलिंग कर रहे हैं मज़हब के नाम पे, आप किसको जो मर्जी कर दें। यहाँ पे तो आपको ये पता है कि वो गवर्नर तासीर को मार दिया गया था मज़हब के नाम, ठीक है। सो क्या बात करनी इस पे। सो ये बड़ा स्लो एंड स्टडी प्रोसेस है in terms of de-radicalization of society.
दोस्तों आशा करता हूँ कि वीडियो को आपने अंत तक देखा होगा और Arzoo kazmi जी और डॉक्टर Qamar Cheema का ये पूरा डिस्कशन आपको काफी पसंद आया होगा और इन दोनों के विचार जान के आपको बहुत सारी नई चीजें भी पता चली होंगी कि पाकिस्तानी भारत के बारे में क्या सोच रखते हैं और क्या विचार रखते हैं। तो इसके बारे में आपके क्या विचार हैं, आप अपने विचार हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं और एक बार फिर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम अपनी लेटेस्ट इंटरेस्टिंग और मजेदार वीडियोस लाते रहें। तो चलिए फिर मिलेंगे ऐसी किसी जबरदस्त और इंफॉर्मेटिव वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिए। जय हिंद, जय Bharat.